हलो गाइज हाव व्यूंग आपको बताऊंगा सेंटेंस में निकाल करके एड़ेक्टिव क्या होता है एड़े होता है कंजेक्शन क्या होता है प्रेपोजिशन क्या होता है ठीक को आपको कुछ भी आद करने जरूरत नहीं है कि एड़्वर्ह में तू आता है या कोई भी वी वार्ड आता है कुछ याद करने जरूरत नहीं चεςक्ट मैं आपका निकालना बता क्या नेजिए और देखें आई होप आपको जो है ना इस वीडियो के बाद हर एक चीज किलियर हो जाएगी ठीक चले चलते हैं फर्स्ट पर मैं आपको आज निकालने सिखाऊंगा नाउन एजेक्टिव एडवर्ब कंजेक्शन एट्सेटरा जो भी पार्ट्स पिस्पीच में आते हैं वह सब ठीक है तो देखें सबसे पहला सेंटेंस क्या यहां पर राहूल इज आ टॉल बॉई तो देखें राहूल क्या हो गया नाम हो गया यहीनि नाउन क्या होता है जैसे मैंने लाश्व बदॉम बताएक नाम ठीक है जिए जब हमें मतलब पतका लग लग जाता वही हमारे लिए नाउनों होता है ठीक है फो चीजद दिखें यानों धिकैं या इनल्षिवल हो अगर हमें बचmee फर राहूल की लिर पता ल पढ़िए आर्टिकल होते हैं 3 एक तो ए होता है एन होता है और दी होता है तहीग है पढ़िए इनका एक रुर्मम्र में बताद थो देखaliaincome ए अ जरूर्द यहां पर ऐंद लंबे होना लंबे होना कोई नाम तो नहीं है तो यह नाम करा सकते हैं लेकिंद जहां पर नहीं होते है तो फिर से अगला रावन से पहले चीज़ आती है जो इसे बोल रहा और वॉइक क्या है नावन नहीं तो नावन की बताता है हमें सा क्या होता है अजज्ट इसक्टिव यानि यह हो जाएगा आपका एजेक्टिवत क्योंकि बॉइ है लुपा लुम्बा कौन हे इसमें सेंटेंज में यह निफिदे अब है यानि बॉइ लंब भाई ठीक है और फिर इसा व्यारी टॉल बॉइ नेर्श क्या है देखे प्रोनाउम क्या होता है जहां पर हमने किसी का बोला था वहां पर रिखिलिए नाम बोला था लेकिन आगर हम ही करके पॉलिए उसे तो क्या हो जाए कर प्रॉम जैसे किसी लड़की के बोला सबुस्थ रिया बोला हमने ब्लिया बोले तो नमने नाउन को रिप्लेस करता है डैट वर्ड को टूम ठीक है भी यह हो गया तो इसका पन्होंग पता है तर इसके बाद नौं आने जरूर जरूर है अब ला all the way अब सब्सक्राइब हम बैर्स सब्सक्राइब फिर सबल नाऊN बढ़ी तो है जो टो एकर लस्मीश्मिया और कि टॉल तो यह लंबा तो है उसमें बताए यह वो जाएगा ठीक हो जाएगा टुझ किकाले घुटिए पॉइसरे फोड़न कि लेकिन अलंबा है तो वह बढूर तो ऑसके बारे मेह बबताएगा तरहां लेकिन कुछ नहीं हो रहा हुआ हए कुछ नहीं हो रहा है श कैसे लвид कंट म Rega फटल यानि में बहुत सब कहां है मैं। है कि यहां पर हो जाएगा हमारा हो जायेगा लएक आगे चलते हैं दो कि पहचान आप इसमें से पहचान है युश है इसमें पहले अब देखिए आया है थो आगे जलोर मौन नहीं लग यह दो सबस्क्राइब इसके बार वह चारा मैं जगा गाए जगा हमावा यह जगा हो जाएगा इसमें हम एजक्टीव पहिा हसा जएकूंद पहस्ट क्योंकि कि इस तरीक से आपको सिटेट वगर में देगा कि पहचाने या एडवर पहचाने या प्रेपजिशन पहचाने या कंजक्शन पहचाने इस तरीक से आपको देगा ठीक है नेट देखें दिस न्यूज इस गोड न्यूज देखे न्यूज क्या है एक नाम है ठीक है अब देखे अभी नाउन है तो गुट किसे बोले जा रहा है गुट इसको बोले जा रहा है इसको बोले जा रहा है न्यूज को बोले जा रहा है कि न्यूज अच्छी है ठीक तो देखे न्यूज क अब देखें यहां पर सिस्टर्स क्या है सिस्टर नाम एक नाउन में आता है तो नाउन की जो नाउन के बारे में जो कुछ भी बताता है कुछ भी वह हमारा क्या होता है अब तो जो इस से पहले आया है नाउन से पहले आता है जैक्टिव तो हमारा तो इस जगह क्यों यहां पर the black cat coat a small bird black coat ने एक small bird पकड़ लिया ठीक है तो देखिए अगर यहां पर आया मैंने कहाता आर्टिकल्स जहां पर होंगे उसके बाद नाउन जुरूर आता है the black black quality लग रहे हैं the black cat तो cat हो गया हमारा नाउन नाउन हो गया तो इससे पहले आने वाली चीज ब्लैक क्या होगी इस जगह यह क्या हो जाएगा हमारी एजेक्टिव यानि नाउन से पहले क्या आता है एजेक्टिव ठीक कोट हमारी थर्ड फॉर्म हो गई आइसमाल बर्ड अ झालते हैं नेट कहा है और लॉघ तेल क्या हो गई पूंछो जाती है यानि यह नाउन हो जाएगा मैं ठीक है अभ़े कैसे है लो यह क्वालिटी हो गई यानि यह थीक्टिव यह हो गया ठीक है यृघ्च्ट है यह लाइघ्स इस पैन पैन क्या है या पर प्र नाउन देखिए he likes pen pen noun हो गया तो इसमें adjective क्या होगा इसमें दिस अजेक्टिव होगा आपको याद करने जूरत नहीं बस निकालने हैं ठीक है सब्सक्राइबर जहनी वर्ट करने काम करते हैं एक सेंट्स में या दो से ज़्याद़ वड को यह व्याद करने काम करते हैं वह सब ठिक अभक देखिए अ अब मैंने कहा अगर एन आया है तो उसके बाद टो फारर सौन आना है आला ऑर एक अब मैन यहां पर नाउन हो गया तो उससे पहले आने वाल चीज क्या होगी और अजयक्टिव लेकिन हमें इसमें पह्चानना कहई है जलिए देखते हैं अब दो एडेलमेन इज नेवर हपी अब देखें है किया है है फिसम घज्न जायेगा तो अठीक है तो अजिटिव क्वालिटिक अब आता है अब नवर किसे बोल रहे है नने वर है आईडल ने रहे हैं आप जब अगर एड़ ग्यों क्वालिटी बताता है ठीक है दूसरा वर्ब की और इसमें क्या है अगर यह क्या हो जाएगा अब आपने सुना है कभी एड़ वोता है इसमें हो गया इस तरीके से आते हैं ठीक है क्या होगा होजाएगा ॐ से और यहां पर अन्य को बार आता रहता है मतलब कहीं बार आता रहता है यहां पर यह तो इसमें क्या है देखे रातियए और बार भी ऐड़ बर्ब की क्øैलिटी बता था वो क्या होता है एजेक्टीव सुरी एड़वर्ब तो देखें ही ओफन कमस यानि आता कहीं बार है तो ऑफन क्या हो जाएगा इसमें एड़वर्ब हो जाएगा भी इसलिम ठीक है क्योंकि आने से कनेक्ट हो रहा ना कई बार क्या हो रहा है कई बार आना हो रहा है वह कई बार नहीं हो रहा है कई बार क्या हो रहा है आना कई बार आता है अने को बार आता है अब देखें कहां here यहां क्या है यहां आता ही तो है वह यहां है यह आता यहां है अब यह भी इस से जुड़ रहा है तो यह भी एड़र्व हो जाएगा तो इस sentence में कितने एड़र्व हो जाएंगे ठीक है फिरा नेक्ट देखें रिया है लेटली रिटरंड टू हो अब देखिए तो नाउन है यह हैं लेटली रिटरंड यह यह वर्ब हो गई अब लेटली क्या हो र और यह हो रहा है यह आना लेट वरा वॉसका अनलेट हो रहा है ना और आना क्या है वर्ब अठीक है तो यह बन्र वेश्टनerem के लिए कहता रहता है तो देखिए आपको स्यंक्षर नों प्रोनन पहचानी लेते हो में चीजे यह हैं ओल्वेज हमेशा इस्पीक बोलना यह क्या हो गया वर्ब हो गई में वर्ब हो गई टू गो आपको सिंपल पता है कि यह वर्ब होती है अब देखें ओल्वेज क्या है ओल्वेज किस से कनेक्ट हो रहा है वह हमेशा है या बोलता हमेशा है जाने के लिए ब वर नहीं प्रेपोजिशन प्रेपोजिशन क्या है देखे प्रेपोजिशन जो है जट यह बताता है किसी चीज का किसी चीज के ऊपर होना नीचे होना अंदर होना बाहर होना यह सब चीजे बताता है बीच में होना आगे होना पीछे होना बिहाइंड होना ओन होना इन होना ए आएका जरूर तो यह परनाून ऊगया चलिए उसे छोड़िए हैं दूसे चीज एक और प्रादय के प्रपिकनट होते हैं जहाँ जहां प्रेपवससिंथ होते आती है उसके बाद अपने प्रफिंट्ट जरूरielt है तो फिक सो देखें सबसे पहले iarrator at the डी टेबल अब देखिये ओन क्या है यहां पर किसी मैंने क्या बता किसी उपर होग अंदर निए विल्होगे और अगे होग Εल Mendel औ το यहां पर होगे तो यहांग तो आई का object होता है तो objective मिल गया यहां पर वह मुझसे नारास्ता या गुस्ता था तो विद क्या हो जाएगा यहां पर preposition किसे था मी से यानि इसका अगर objective मिल गया तो ही preposition होगा वरना यह नहीं होगा ठीक है फिर देखें he came in the class अब देखें वह आया क्लास में ठीक है अंदर आया नहीं क्लास में उसके बाद क्या है objective मिल गया इसका नाउन में बोल दो या objective बोल दो एक ही बाते से यानि जिसके बाद objective मिल जाए वही प्रक भी प्रपोजिस्न नैए देखें they came in वह अंदर आया अब अंदर आने के देखें बात क्या वह रही है क्या अंदर अंदर का मतलब हो क्या रहा है यह ऐंज alarm मैं वैब तो देखे गईस देखे आया अंदर है नहीं क्या है के जानी अंदर चुछ ने पर Scoop यuciónसिया और मैंने क्या कहा था अगर वर्ट के बारे में कोई भी वर्ड बात करेगा वह क्या होता है adjective वर्ब की quality बताने वाला क्या होता है मैं सर एडवर्ब तो देखे भले यहां पर इना आपको रटाया गाया हो लिखाया गाया हो के यह प्रेपोजिसं होता है लेकिन इस चैन्टेस में क्या है क्योंकि आने की बात कर रहा है और आना क्या है वर्ब हैं तो यहां पर क्या हो ज देख लीज़े स्क्रिन्शॉट लेना चाहें ले सकते हैं इसका हुआ होप आपने स्क्रिन्शॉट ले लिया होगा ठीक है ठीक ग्यू अगर फार वाचिंग और कोई